आधने पाइलेट साब दोस्तों बुजर्गों माता हूं मैंनों आज परमादेंटिये सोनिय गानी जी खरगे साथ और प्रियंका जी जैपूर आए हैं राजिस्थान आए हैं मैं एक बार पुने अपनी तरफ से और आप सब की तरफ से इनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और धन्यवा देना चाहता हूं कि आज जो हमारा घोष्णा पत्र जिसको कल हम लोगों ने दिल्ली में मुख्यालेंबर और चारी गृप से जनता को प्रसुत किया था आज जैपूर के माध्यम से पुरे देश भर में जन जन तक हमारा घोष्णा पत्र लोगों तक पहुँचे इस एरादे को लेकर यहां पर आये हैं आप सभी जानते हो इस चुनाव के अंदर ये चुनाव एक विक्ति नहीं लड़ रहा ये चुनाव एक दल नहीं लड़ रहा ये चुनाव दो बिचारधाराओं का है और दस साल से इस देश में जो बातावनट बना है दस साल से केंद की सरकार ने जान बूच कर तमाम हमारी सम्मिधानिक संस्थाओं को नितिकत तरीके से कमजोर करने का जो काम किया है ये इस बात का चुनाव है कि दस साल से जंता के साथ बादा खिलाफी हुई है मैं धन्यवा देना चाहता हूं खरगे साब का 36 गर्ण में राहूल गांदी जी और खरगे साब ने पहली बार एक गोशना करी कि कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया अलाइंज की सरकार बनेगी तो हम किसानों को MSP की लीगल गैरेंटी देंगे किसानों को एक कानून एजिकार मिलेगा मुनेदम समर्थन मूल का बादा करेंगे हमारे जो गोशना पत्र है महिला नौजवान श्रमिक हर वर को साधने का का हम लोगों करना चाहता हूं कॉंग्रेस कारे करता के नाते हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हमारी सोच हमारी विचारदारा हमारा घोशना पत्र जन जन तक पहुंचे जब तक हमें काम नहीं करेंगे और चुनाव बूथ पर नहीं लड़ेंगे तब तक हम अच्छी तरह कामयाप नहीं हो सकेंगे विदान सबाद चुनावों में थोड़ी कमी रह गई हम सरकार नहीं बना पाए लेकिंगे दुबारा मौकर हम लोगों को मिला है राजस्तान से अधिकान सीटों पर कॉंगेस पाटी जीतेगी तो पूरे देश में संदेश जाएगा और 2004 में भाजपाने गमंड और एंकार में पचार किया था इंडिया शाइनिंग का आज 20 साल बाद वो ही होगा जब सुने जी के नित्यत्य में 2004 में पौंकिस्टी सरकार बनी थी 24 में भी पलट फेर होगा इंडिया हारेगी इंडिया जीतेगी और हमारी सरकार बनेगी में आप सब लोगों का बहत बहुत धनिवाद करता हूँ और उमीद करता हूँ आने वाले चुनाअपचार में हम दम खंट के साथ हमारे तमाम 25 के 25 लोगस्वा पर त्याशन को चिताने का काम करें आप लोगों का बहुत भूत धनिवाद जैहिन राम राम साथ